आज है हमारा spark का तीसरा लेक्चर और इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि डेटा को हम कैसे रीड करते हैं spark में, ठीक है। तो spark में रीड करने से पहले हमें चाहिए होगा spark सेशन, और spark सेशन कैसे बनाते हैं, डेटाब्रिक्स नोटबुक में क्लस्टर कैसे बनाते हैं वो सीखेंगे पहले, और उसके बाद आज की इस वीडियो में हम डेटा को रीड करना भी सीखेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हम सीधा अपने Laptop के स्क्रीन पे और वहाँ पे बताते हैं कि कैसे कैसे इन सारी चीज़ों को करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है डेटा को। ऑलराइट, तो आज का जो हमारा डेडिकेटेड टॉपिक होगा वो होगा कि कैसे हम डेटा को रीड करते हैं अपने spark में। इसलिए यहाँ पे आज का टॉपिक है कि डेटा कैसे रीड करना है spark में, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कुछ कोर स्ट्रक्चर है, ठीक है। कोर स्ट्रक्चर जान लेते हैं, और जब ये कोर स्ट्रक्चर जान जाएंगे, मतलब कि कैसे हमें एक डेटा को रीड करना चाहिए, जैसे ही हम ये जान जाएंगे उसके बाद हम चलेंगे सीधा इसका प्रैक्टिकल करने। तो थोड़ा सा बेसिक यहाँ पे बता देते हैं, उसके बाद फिर हम चीज़ों को डेटाब्रिक्स नोटबुक के अंदर करने वाले हैं। तो कोर स्ट्रक्चर में क्या है, पहले होगा हमारा डेटा फ्रेम रीडर, ठीक है। एक हमारा डेटा फ्रेम रीडर एपीआई है। उसके बाद उसके अंदर हमारे पास मिलता है अलग-अलग ऑप्शंस, जैसे फॉर्मेट, तो फॉर्मेट के अंदर हमें कुछ पास करना होगा, ठीक है। इसी तरीके से ये नेक्स्ट लाइन के लिए है बेसिकली। एंड then हमारे पास आएगा ऑप्शन, ठीक है। ऑप्शन में क्या होगा कि हमारे को मिलेगा की, मतलब पास करना होगा बेसिकली, मिलेगा नहीं, की एंड वैल्यू, ठीक है। इस तरह से हमें पास करना है। इसके एग्जांपल भी देखने वाले हैं, अभी बस देखते जाओ कि कैसा एक स्ट्रक्चर दिखता है जब डेटा को हम रीड करने जाते हैं, ठीक है। Then उसके बाद डॉट स्कीमा, अगर कोई स्कीमा है तो उसको हम यहाँ पे पास कर देंगे, ठीक है। ये बैक स्लैश लाइन है नेक्स्ट लाइन के लिए। एंड then last है हमारा लोड, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कुछ लोड करना है, तो जैसे हमारा अगर फाइल है तो उसको लोड करने के लिए पाथ देना होगा यहाँ पे। तो ये है हमारा एक जनरल फॉर्मेट, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को हम डिकोड करते हैं, क्योंकि अगर हमें कुछ चीज़ों को समझना है तो उसको प्रॉपर समझना है कि यहाँ पे डॉट फॉर्मेट में क्या बोल रहा है, डॉट ऑप्शन में क्या बोल रहा है, डॉट स्कीमा में क्या बोल रहा है, डॉट लोड में क्या बोल रहा है। तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो जो हमारा फॉर्मेट है, फॉर्मेट है मतलब कि डेटा फाइल फॉर्मेट, ठीक है। अब जो हमारा डेटा है उसका फाइल फॉर्मेट होगा, जैसे कि एग्जांपल में ले सकते हैं सीएसवी हो सकता है, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू, उसके बाद हमारा हो सकता है जेसॉन हो सकता है, ठीक है। इस तरह से हमारा even J D B C O D B C connection के लिए uh, ये हो सकता है, O D B C connection का फाइल टाइप हो सकता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को कनेक्ट करना है तो वहाँ पे डॉट फॉर्मेट पास करना होगा, टेबल होगा वहाँ पे J D B C O D B C connection में। तो इस तरह से हमें फॉर्मेट पास करना है। उसके बाद क्या है, डॉट ऑप्शन, ठीक है। और ये जो फॉर्मेट है यहाँ पे, हाँ एक पार्के बताना भूल गए, जो कि हमारा spark डिफ़ॉल्ट सपोर्ट करता है, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने ये सारे फॉर्मेट के बारे में बात कर ली। अब फॉर्मेट का जो ऑप्स, अगर ये ऑप्शनल पैरामीटर है, ऑप्शनल पैरामीटर इसलिए है कि अगर हम कुछ नहीं पास करेंगे तो वो समझेगा कि हम डॉट पार्के फॉर्मेट को पास करने वाले हैं इसके अंदर। तो डॉट फॉर्मेट अगर नहीं देते हैं इसका मतलब कि वो बाय डिफ़ॉल्ट हो जाएगा डॉट पार्के का डेटा फाइल हमारा, ठीक है। अब इसी तरह से ऑप्शन में आता है, ये तो हो गया हमारा फॉर्मेट का बात। अब ऑप्शन में आता है, ऑप्शन क्या बोलता है कि ऑप्शन में आप हमें यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, की एंड वैल्यू के फॉर्म में दो। तो जैसे ऑप्शन में हमारा क्या हो सकता है, ऑप्शन में हो सकता है हमारा इन्फर स्कीमा। ये सारी चीज़ें मैं आगे चल के दिखाऊंगा हमारे जो डॉक्यूमेंटेशन है ना spark के वहाँ पे, और ये भी लिंक दूंगा कि कहाँ से आप लोग इसके और एक्सप्लोर ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा हो गया इन्फर स्कीमा हो गया, हमारा मोड हो गया, मोड के बारे में डिटेल में अभी और एक्सप्लेन करने वाले हैं। Then हमारा और क्या हो सकता है, हेडर हो सकता है। तो इस तरह के ऑप्शंस आएंगे, ठीक है। इसको और डिटेल में एक्सप्लेन हो जाएगा आगे पे, अभी बस बता दे रहे हैं। ये भी एक ऑप्शनल फील्ड है, तो ऑप्शन भी हमारा एक ऑप्शनल फील्ड है, हम दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, ठीक है। स्कीमा, स्कीमा में क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई फाइल फॉर्मेट है, तो जैसे मान लो कि कॉलम है, आईडी कॉलम है, तो आईडी कॉलम इंटीजर होगा या स्ट्रिंग होगा, किस टाइप का डेटा टाइप होगा, उसके लिए हम स्कीमा को डिफाइन करते हैं। तो वहाँ पे अगर आपने कोई मैनुअल स्कीमा डिफाइन कर रखा है तो वहाँ पे जैसे यहाँ पे लिख देता हूँ manual schema you can pass, ठीक है, हम पास कर सकते हैं यहाँ पे अगर कुछ हमने डिसाइड किया है तो, ठीक है। उसके बाद डॉट लोड, ये भी एक ऑप्शनल फील्ड हुई, ठीक है, ये भी एक ऑप्शनल फील्ड हुआ। Then हमारा लोड आया, लोड में क्या है कि पाथ बताना है where our data is residing, मतलब जहाँ पे हमारा डेटा रिसाइड कर रहा है उसके लोकेशन को बताना है, और ये ऑप्शनल फील्ड नहीं होगा, या तो डॉट ऑप्शन पाथ करके दो या डॉट लोड करके दो। तो इस तरीके से हमें ये पास करना पड़ेगा। एक फील्ड में एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि एक तो पास करना ही पड़ेगा डेटा फ्रेम रीडर में। तो यहाँ पे हम समझ गया कि data frame reader dot format और ये सारे जो जनरल स्ट्रक्चर है वो पास करने पड़ेंगे डेटा फ्रेम सॉरी कोई भी डेटा को रीड करने के लिए, करेक्ट। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। इवन ये भी समझ गए कि उसके अंदर ऑप्शंस होती है, स्कीमा होती है, क्या कैसे काम करती है, ठीक है। अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेने से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी और आपको सीधा सीधा दिखने लगा कि अच्छा इस तरह से हम रीड करते हैं। उससे पहले हमने लिखा था डेटा फ्रेम रीडर एपीआई, ठीक है। हमने क्या लिखा था उससे पहले एक चीज़ बात कर लेते हैं, data frame reader API, but इसको एक्सेस कैसे करना है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि how to access this API, ठीक है। तो इसको एक्सेस करने के लिए हमें करना होगा, हमारा जो spark सेशन बना होगा वो spark सेशन का वेरिएबल, तो spark सेशन spark से बनता है बाय डिफ़ॉल्ट, डॉट रीड। तो ये डॉट रीड मतलब spark session dot read method, जैसे ही डॉट रीड मेथड यूज करेंगे वो डेटा फ्रेम रीडर एपीआई हमारा एक्सेस होने लगेगा। तो इस तरह से अब हम एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। देखो यहीं से एग्जाम्पल हमारा बनेगा। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि किस तरह का हमारा दिखता है अपना डेटा फ्रेम रीडर एपीआई, जब अगर हम कुछ रीड करने जाएंगे तो किस तरह का एक्चुअल में वो किस तरह का दिखेगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा spark dot read dot format. यहाँ पे हम फॉर्मेट में डालने वाले हैं C S V, C S V file format को हम रीड करने वाले हैं, ठीक है। ये डॉट फॉर्मेट हो गया, फिर डॉट ऑप्शन में हो गया, ठीक है। ऑप्शन में हम बोल रहे थे कि कुछ हेडर हो सकता है, ठीक है, हेडर इसको हम यहाँ पे ट्रू या फॉल्स दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऑप्शंस होती है जो कि मैं आप लोग को आगे बताऊंगा कि कहाँ से आप लोग ये एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मल्टीपल डॉट ऑप्शन दे सकते हैं, तो फिर से डॉट ऑप्शन देंगे और यहाँ पे हम बोलेंगे कि इन्फर स्कीमा को ट्रू कर देंगे, मतलब कि खुद ही इन्फर करो, मतलब खुद ही पता करो कि कौन सी टाइप की डेटा आ रही है उसके अंदर, ठीक है। डॉट अब हम यूज करेंगे ऑप्शन मोड, ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं फेल फास्ट। अब ये आप लोगों को समझ में नहीं आएगा ये फेल फास्ट मोड क्या होता है, इसको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता है, ठीक है। उसके बाद डॉट स्कीमा हमने ऑलरेडी इन्फर कर लिया है तो डॉट स्कीमा पास करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑप्शनल फील्ड था, ठीक है। तो हम सीधा आएंगे डॉट लोड पे और यहाँ पे हम पाथ पास करेंगे, तो हम डाल दे रहे हैं अभी C slash user slash download slash data dot C S V, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, एक रीड करने का तरीका हो गया। मतलब इस तरह से अगर हम कोड लिखते हैं अपने डेटाब्रिक्स नोटबुक में जाके, वो हमारा डेटा को रीड करके दे देगा। इतना सिंपल है रीड करना। लेकिन अभी इतने में कहानी नहीं खत्म हुई है, अभी मोड आपको समझना है क्योंकि इंटरव्यू में मोड से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, उसके बाद फाइल फॉर्मेट से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, उसके बाद फिर आपके और क्या आ सकते हैं यहाँ पे इन्फर स्कीमा से क्वेश्चन आएंगे, स्कीमा को कैसे खुद से इन्फर नहीं करके इन्फर को फॉल्स करके और डॉट स्कीमा करके करेंगे तो कैसे आएंगे। तो ये सारे इंटरव्यू के क्वेश्चंस हैं, तो बने रहो, मैं सब चीज़ को सिखाता हूँ, ठीक है। तो पहले चलते हैं मोड पे।
क्योंकि हमें ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे मोड सीखना। डेटा को जब हम रीड करते हैं तो वो तीन तरीके का मोड हमें spark में देता है। अब ये तीन तरीके कौन-कौन से हैं? ओके, तो ये हमारे तीन मोड है, fail fast, drop malformed and permissive. अब क्या होगा कि जैसे ही फेल, अब इन तीनों का मतलब समझ लेते हैं। फेल फास्ट का मतलब हुआ कि जैसे ही कोई भी करप्टेड रिकॉर्ड हमारे डेटा में मिले तो तुम क्या कर दो, उसको फेल कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे फेल एग्जीक्यूशन कब, if malformed record in data set, ठीक है। डेटा सेट में कभी भी उसको खराब रिकॉर्ड मिला, मैलफॉर्म्ड रिकॉर्ड मिला, वो क्या कर देगा, उसको एग्जीक्यूशन को वहीं पे फेल कर देगा, ठीक है। अब दूसरी है drop malformed record. Drop malformed record में क्या करेगा, जो भी रिकॉर्ड देखेगा उसको कि ये रिकॉर्ड खराब है, करप्टेड रिकॉर्ड है, उसको क्या करेगा, सीधा ड्रॉप कर देगा। तो यहाँ पे लिख सक लिख देते हैं कि ड्रॉप दी करप्टेड रिकॉर्ड, ठीक है, ये करप्टेड रिकॉर्ड को ड्रॉप कर देगा। और तीसरी है हमारी परमिसिव। परमिसिव जो होता है वो डिफ़ॉल्ट होता है, अगर आप कुछ भी ऑप्शन मोड ना पास करो तो ये डिफ़ॉल्ट होता है, ठीक है, पहली बात। अब डिफ़ॉल्ट होता है तो परमिसिव का मतलब कि ये अलाउ तो कर देगा, लेकिन जो भी रिकॉर्ड वहाँ पे इसको करप्टेड मिलेंगे उसको नल सेट कर देगा। तो ये क्या करेगा, set null value to all corrupted fields, ठीक है। जो भी इसको वैल्यू मिलेगा, करप्टेड मिलेगा, उसको क्या करेगा, ये नल सेट कर देगा। तो यही तीन मोड होते हैं हमें spark में रीड करने के, ठीक है। तो अगला दो मिनट आप स्किप कर सकते हो अगर आपको पता है कि csv file क्या होता है, क्योंकि मुझे सबको लेके चलना होता है, तो मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि csv file क्या होता है। तो अगला दो मिनट आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बताते हैं कि csv क्या होता है, ठीक है। csv होता है कॉमा सेपरेटेड वैल्यू, ठीक है, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू ये एक फाइल फॉर्मेट होता है। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, तो जल्दी से मैं एक डेटा सेट बना लेता हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये csv file format होता है, मतलब कि कॉमा से हर एक कॉलम जो है इसका सेपरेटेड होगा, हर एक रिकॉर्ड एक्चुअली में रिकॉर्ड सेपरेटेड होगा। अब रिकॉर्ड क्या होता है, कॉलम क्या होता है वो देखो। कॉलम मतलब कि एक ही तरह का वैल्यू, यहाँ पे जैसे इसको बोलते हैं कॉलम, स्प्रेडशीट यूज किया होगा तो कॉलम मतलब आईडी कॉलम है, मतलब कि आईडी के नीचे सबका आईडी होगा, एक के बाद एक के बाद एक आईडी होगा, ठीक है। इसी तरह से ये कॉलम है, कॉलम टू है जिसका नाम है, उस कॉलम का नेम, और नेम के नीचे सारे नेम मिल जाएंगे जितने भी हमारे टेबल में होंगे। और रिकॉर्ड इसको बोलते हैं रिकॉर्ड, या फिर हम बोल सकते हैं इसको रो, इसको हम बोलते हैं रिकॉर्ड या रो। तो रिकॉर्ड का मतलब कि हमारा अगर एक को पढ़ें, इसको अगर हम पढ़ें तो इसका मतलब होगा कि एक बंदा है जिसका आईडी वन है, उसका नाम मनीष है, उसका एज ट्वेंटी सिक्स है एंड सैलरी टेन थाउजेंड है। तो ये होता है एक हमारा रो का मतलब। और कॉलम का मतलब कि एक ही तरह की वैल्यू सबके लिए पड़ी होगी। जैसे कॉलम में आईडी है तो आईडी सबकी पड़ी हुई है जितने भी इस टेबल में वैल्यू है। तो इस तरह से कॉमा से ये सेपरेटेड होता है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको कैच करने की ज़रूरत है कि जैसे मान लो कि वैल्यू नहीं दिया होगा, जैसे मान लो एड्रेस है, किसी का एड्रेस नहीं दिया होगा तो यहाँ पे ब्लैंक होगा, यहाँ पे कुछ नहीं होगा। और एड्रेस के बाद मान लो एक और कॉलम है नॉमिनी, ठीक है, तो ये तो ब्लैंक हो गया, यहाँ पे कुछ नहीं होगा। उसके बाद कॉमा रहेगा और इसके बाद फिर नॉमिनी अगर उसका कुछ है एबीसी तो वो रहेगा। तो इस तरह से वहाँ पे कॉमा से वो सेपरेटेड होना ही चाहिए, वरना हमारा टेबल या जो भी हमारा spark है वो रीड नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि ये होता है हमारा C S V comma separated value, ठीक है। तो अभी तक आप लोग समझ गए होंगे कि सी एस वी क्या होता है। इसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं जो अभी मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो सीधा अब हम चलते हैं अपने डेटाब्रिक्स नोटबुक पे और वहाँ पे करते हैं हम हैंड्स ऑन, ठीक है। ठीक है, तो ये हमारा डेटाब्रिक्स कम्युनिटी का लॉगिन पेज, ये लिंक मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। वैसे आप लोगों ने अभी तक तो डेटाब्रिक्स अकाउंट बना ही लिया होगा, फ्री है तो बना ही लोगे, ठीक है। यहाँ पे साइन इन करते हैं एंड साइन इन करने के बाद अब हम आते हैं लेफ्ट साइड में। ये भी चीज़ एक्सप्लेन किया हुआ है तो आज ज़्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सीधा हम आएंगे डेटा के टैब पे, ठीक है। अब डेटा के टैब पे आने के बाद हम क्रिएट टेबल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्रिएट टेबल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बोला है कि ड्रॉप फाइल टू अपलोड और क्लिक टू ब्राउज। यहाँ पे हम ड्रॉप कर सकते हैं या फिर ब्राउज कर सकते हैं, मतलब हमें यहाँ पे डेटा को लाना है। अब डेटा कहाँ से मिलेगा वो बताता हूँ, उसका लिंक मैं यहाँ पे रखा हूँगा, ठीक है। spark डेटा का ये लिंक है जो कि आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। वैसे मैं दिखा देता हूँ ओपन करके कि यहाँ पे हमारा डेटा पड़ा हुआ है। ये एक्चुअली spark डिफिनेटिव गाइड जो हमारा बुक है वहीं से इसमें इन्होंने ब-, इतनी सारी डेटा दे रखे। तो यहाँ पे ये लोग बहुत सारा डेटा सेट दे रखे हैं, तो उसी में से एक डेटा जो है फ्लाइट डेटा, ये वाला हम आप लोगों को यूज करने के लिए बोल रहे हैं आज। तो यहाँ पे यह है फ्लाइट डेटा का सी एस वी फाइल फॉर्मेट और यही वाला आज हम रीड करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ से कोई सा भी एक डेटा डाउनलोड कर लेना। इसको अगर मैं ओपन करके दिखाऊँ तो यहाँ पे आपको डेटा मिल जाएगा। देखो इसको अगर रॉ फॉर्मेट में देखें, डाउनलोड करने का होगा तो डाउनलोड कर लेना, वरना रॉ फॉर्मेट में जाओ, यहाँ पे हमारे ये डेटा मिल गए। इसको कंट्रोल ए कंट्रोल सी करके बाकी नोटपैड में लाओ, जैसे कि मैंने लाया, शायद डाउनलोड होता है, मेरे को मिल नहीं रहा था। Then इस, ये हो गया हमारा डेटा। ये देखो सी एस वी फॉर्मेट में, मतलब कॉमा से सेपरेटेड वैल्यू है। देखो कॉमा से सेपरेटेड वैल्यू है, यहाँ पे तीन कॉलम दिए हुए हैं। अब चलिए हम इसको रीड करते हैं spark. तो अभी तक समझ गए कि डेटा कहाँ से डाउनलोड करना है, ये भी समझ गए कि कहाँ पे हमें डेटा को अपलोड करना है। तो अब हम चलते हैं सीधा अपलोड करने के लिए, ठीक है। क्लिक किया इस पर। इसके बाद देखो हमने जहाँ पे भी अपना डेटा रखा था फ्लाइट डेटा, इसको हम कर लेते हैं ओपन, ठीक है।
अब ठीक है, ये अपलोड हो गया हमारा 7.3 के बी का फाइल था। अब यहाँ पे आप लोगों को इन दोनों ब-, जो हमारे लिंक है वहाँ पे क्लिक नहीं करने हैं, मतलब वहाँ से आपको मिल जाएगा डायरेक्ट बना बनाया कोड, तो वो नहीं करना है। यहाँ से ये सिर्फ फाइल जहाँ पे अपलोड हुआ है ना उसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से फाइल को के अपलोड लोकेशन को कॉपी कर लिया, ठीक है, ये वाला पाथ कॉपी कर लिया। अब हम चलते हैं अपने नोटबुक के अंदर। तो हम क्रिएट, हम यहाँ पे आ गए नोटबुक के अंदर। अब हम एक क्रिएट कर लेते हैं नोटबुक, जो कि आज का हमारा है कि read C S V file in Spark, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि क्लस्टर को क्रिएट करना होगा, क्योंकि हम बिना क्लस्टर क्रिएट करें spark में काम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे नो ऑप्शन क्यों आ रहा है, ठीक है, हम करते हैं क्रिएट पहले कर लेते हैं इसको। नोटबुक तो क्रिएट हो जाए कम से कम, ठीक है। ये नोटबुक क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे कनेक्ट में जाएंगे एंड यहाँ पे हम अपने क्लस्टर का नाम दे सकते हैं या माई क्लस्टर ही छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ क्रिएट अटैच एंड रन। तो इससे क्या होगा कि जैसे ही मेरा क्लस्टर रेडी हो जाएगा मैं कोड करना शुरू कर दूंगा, ठीक है। I hope कि अभी तक सारी चीज़ें समझ में आ रही हो। समझ में आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और ऐसे ही मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट लाते रहूँगा। तब तक ये हम वेट कर लेते हैं क्लस्टर के बनने का, फिर मिलते हैं थोड़ी देर में, ठीक है। हमारा क्लस्टर रेडी है, यहाँ पे देख सकते हो माई क्लस्टर के नाम से यहाँ पे रेडी हो गया क्लस्टर। अब हमें क्या करना है, एक spark सेशन बनाना है। इसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाना है, जो कोड बोल रहा हूँ वैसे ही लिख देना। और ये ऑलरेडी spark सेशन इसमें बना हुआ भी आया होगा, तो मैं अगर यहाँ पे spark लिख दूँ तो यहाँ पे एक spark सेशन का डिटेल्स हमें देगा। spark एक वेरिएबल है जिसमें के मतलब जो spark सेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वेट कर लेते हैं, ये रन हो रहा है। वैसे spark आ जाएगी हमारी। ये देखो हमारा spark सेशन ऑलरेडी रनिंग है इस ऐप नेम के साथ। वो सारी चीज़ें भी बाद में डिस्कस करेंगे, आज जो डिस्कस कर रहे हैं उसको कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारा spark ऑलरेडी बना हुआ है, हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, अभी क्या थोड़ी देर पहले सीखे थे कि यहाँ पे हमारा कहाँ पे गया, ये देखो spark dot read dot format, और ये सारे कोड हमें लिखने हैं। प्लस जो हमने एक पाथ कॉपी किया था वो लोड में डाल के देखेंगे। तो जल्दी से मैं इसको टाइप कर लेता हूँ, फिर आप लोगों को बताता हूँ। ऑलराइट, तो ये देखो spark dot read dot format जो बताया था, यहाँ पे फॉर्मेट पहला वाला ऑप्शन हो गया। फिर ऑप्शन के अंदर जितने भी पास करने थे वो पास कर दिया एंड यहाँ पे फिर फाइनली लोड कर दिया। हमारे पास कोई भी अभी स्कीमा नहीं है, मैंने स्कीमा भी सिखाया भी नहीं है तो उसमें ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं, ठीक है।
अभी देखो डॉट फॉर्मेट हो गया कि फॉर्मेट कर लिया, ऑप्शन हो गया। अब ऑप्शन में देखो मैंने यहाँ पे क्या क्या दिया है, हेडर इक्वल टू फॉल्स। अभी मैंने हेडर को रीड नहीं किया तो क्या होगा, क्योंकि मैं एक सम ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको कुछ नहीं आता, आप बिल्कुल ही बिगिनर हो, इसलिए मैं सब कुछ दिखा रहा हूँ। इन्फर स्कीमा को भी फॉल्स रखा एंड मोड को फेल फास्ट रखा कि कुछ भी अगर करप्टेड रिकॉर्ड मिले तो हमको एरर थ्रो कर दो, ठीक है। इसको हम करते हैं रन। इसको रन करने के पहले इसको एक डेटा फ्रेम में स्टोर कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पहले इसका डेटा फ्रेम का नाम, वैसे ये रन हो चुका है लेकिन इसका नाम दे देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इसका हमने नाम दे दिया flight data frame. Naming convention भी अच्छे से देना है हम लोगों को ताकि अच्छा सीख सके। एंड then हम क्या करेंगे, flight D F dot show method. Show method क्या करता है कि हमें दिखाता है हमारा डेटा कैसा दिख रहा है। तो हम पांच रिकॉर्ड देखना चाहते हैं, इसलिए इसके अंदर हमने शो के मेथड के अंदर पांच डाल दिया है, ठीक है। अब ये देखो हमें कुछ रिकॉर्ड दिखाएगा यहाँ पे। यहाँ पे देखो हमने जब हेडर फॉल्स किया तो यहाँ पे कोई भी हेडर नहीं आया है। मतलब जो हमारा फर्स्ट लाइन था कि पहला जो कॉलम था उसका नाम था destination country name, then origin country name and then count, ठीक है। तो ये नहीं आया, ये इसलिए नहीं आया क्योंकि हमने हेडर को रखा था फॉल्स। अब हम क्या करेंगे, हेडर को कर देते हैं ट्रू। तो इस डेटा को छेड़छाड़ नहीं करते हैं, इसको पूरा कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और इसको अगले वाले हम सेक्शन में रन करते हैं। अच्छा, रन करने के लिए शिफ्ट प्लस एंटर प्रेस करना है अगर किसी सेल को रन करना है तो, या फिर control plus enter. Control plus enter click करोगे तो एक नया सेल बना के नहीं देगा, अगर शिफ्ट एंटर करोगे तो एक नया सेल बना के देगा जो कि यहाँ पे नीचे लिख रखा है, ठीक है। यहाँ पे मैं करता हूँ कंट्रोल भी। इसके बाद मैं यहाँ पे इसका नाम चेंज कर देता हूँ क्योंकि वो डेटा फ्रेम ऑलरेडी इस नाम से है। अब मतलब इसको ओवरराइट कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि ओवरराइट नहीं कर सकते, लेकिन एक नया नाम दे देते हैं जिसमें कि हेडर है, ठीक है। तो इसके आगे हमने हेडर लगा दिया और इसको कर दिया ट्रू, ठीक है। एक चीज़ और इसमें देख लेते हैं कि अब एक मिनट, अच्छा flight D F dot show किया इसलिए हमें हेडर नहीं देखने को मिला, तो यहाँ पे मैं इसका भी नाम चेंज कर देता हूँ एंड फिर रन करता हूँ तो हेडर आ जाना चाहिए। देखो हेडर आ गया, हमारा कॉलम का नाम आ गया प्रॉपर, ठीक है। ये एक चीज़ हमने सीखा। उसके बाद इसका स्कीमा देखते हैं कि स्कीमा कैसा है, तो इसी को हम करते हैं कॉपी, डॉट प्रिंट स्कीमा से हमें मिलेगा, तो dot P R I N T S, and जैसे ही मैं टैब प्रेस करूँगा तो ये ऑटो फिल कर देगा, ठीक है। देखो ये ऑटो फिल कर दिया, ये मैंने कुछ टाइप नहीं किया। एंड then हम दे देते हैं ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट। तो इस तरह से ये देखो हमें दिया कि डेस्टिनेशन कंट्री जो है वो स्ट्रिंग कॉलम है, ओरिजिन कंट्री जो है वो स्ट्रिंग कॉलम है, एंड काउंट भी जो है वो स्ट्रिंग है। लेकिन देखो यहाँ पे काउंट हमारा क्या है, इंटीजर है, तो हमने इन्फर स्कीमा क्या किया है अभी फॉल्स कर रखा है। मतलब तुम खुद से इसको स्कीमा को इन्फर करने की कोशिश ना करो, मतलब उसको रीड करके डेटा को ना पता करने की कोशिश करो कि उसके अंदर कैसा डेटा पड़ा हुआ है, करेक्ट। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ट्रू करके देखेंगे, ठीक है।
इसको हम करते हैं control A control C and then यहाँ पे करते हैं पेस्ट। यहाँ पे हम इसको कर देते हैं ट्रू, ट्रू कर दिए, एक मिनट, ट्रू कर दिए। और यहाँ पे हम इसको नाम दे देते हैं हेडर अंडरस्कोर, हम इसको नाम दे देते हैं स्कीमा, ठीक है। स्कीमा के साथ आना चाहिए। एंड यहाँ पे भी हम नाम दे देते हैं अंडरस्कोर स्कीमा, नहीं तो पिछला वाला प्रिंट हो जाए, पिछला वाला वेरिएबल रीड करेगा, ठीक है। इन्फर स्कीमा करने से यहाँ पे तो कोई डिफरेंस नहीं दिखेगा क्योंकि वो ऑलरेडी रीड कर चुका है हमारे हेडर को। तो अब हमें क्या करना होगा, इसी को हमें करना होगा डॉट प्रिंट स्कीमा, ठीक है। तो control V dot P R I P R करके प्रेस करते हैं तो देखो प्रिंट स्कीमा फिर भी ले लिया जैसे ही मैंने टैब प्रेस किया, ठीक है। यहाँ पे ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट, अब देखते हैं क्या आता है। काउंट देखो इसने क्या रीड कर लिया, इंटीजर। पहले क्या रीड कर रहा था, ये हमारा रीड कर रहा था स्ट्रिंग जो कि ऊपर में था। तो इस तरह से हम अभी सीख गए कि डेटा को कैसे रीड करते हैं spark में। अभी हम ट्रा-, कोई ट्रांसफॉर्मेशंस नहीं सीखे हैं, अभी इतना ही नहीं सीखने की ज़रूरत है, इसमें और भी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है जो कि हम अगले वीडियो में करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही छोड़ते हैं क्योंकि वीडियो लंबा बन चुका है और मैं हर एक चीज़ों को डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा बन जाता है। तो चलिए अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।